तो आपका बहुत बहुत स्वागत है Career Guruji की नई वीडियो में। दोस्तों आज वीडियो में हम बात करेंगे बिहार में यदि आप एज ए टीचर के लिए होना चाहते हैं तो एक नई न्यूज आई है बिहार के लिए, तो क्या है मैं उसके बारे में बात करूंगा। दोस्तों वीडियो को शुरुआत करने से पहले मैं बता दूं कि यदि आप सरकारी नौकरी चाहते हैं तो सरकारी job fund dot com website पे सारी चीज़ें उपलब्ध होती हैं, सरकारी नौकरी के फॉर्म और अन्य चीज़ें यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इसकी लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ। दोस्तों बिहार में हाई स्कूल टीचरों में 19,000 पदों की भर्ती जल्दी होगी। तो ये भर्ती जो हाई स्कूल टीचरों में खाली थी, जो एज ए काफ़ी पद खाली थे, तो काफ़ी दिन से इसमें चल रही थी कि भर्ती कब होगी। हालांकि जो पाँच सितंबर को जब शिक्षक दिवस था तो इसके बारे में कुछ चीज़ें और सामने आई थी कि जल्दी भर्ती होने की संभावना है। तो यदि आप बिहार से हैं तो और आप हाई स्कूल के लिए एज ए टीचर काम करना चाहते हैं, आपको सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आपके पास बिहार में जो शिक्षक बनने के लिए होती है, बीएड वगैरह जो भी, तो आपके लिए ये नई अच्छी खबर है। तो खबर क्या है कि कैबिनेट की मुहर के बाद शुरू होगी बहाली प्रक्रिया। ये जो है दैनिक दैनिक भास्कर की रिपोर्ट है, चार अक्टूबर को दैनिक भास्कर में ये न्यूज आई थी, तो उसको आप पढ़ भी सकते हैं दैनिक भास्कर। तो यहाँ पे हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों में, प्लस टू स्कूलों में मतलब हाई स्कूल और इंटरमीडिएट स्कूलों में उन्नीस हज़ार से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति होगी। उन्नीस हज़ार से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति होगी। गणित, विज्ञान, अंग्रेजी, संस्कृत व हिंदी सहित विभिन्न विषयों के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को वित्त विभाग ने हरी झंडी दे दी है। अब इसे पदवर्ग समिति को भेजा गया है। पदवर्ग समिति के स्वीकृति के बाद प्रस्ताव कैबिनेट को भेजा जाएगा। उम्मीद है कि नवंबर तक कैबिनेट की स्वीकृति मिल जाएगी। इसके बाद बहाली प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। पिछले दिनों शिक्षक दिवस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शिक्षकों की नियुक्ति केंद्रीकृत करने से घोषणा की थी, केंद्रीकृत तरीके से करने की घोषणा की थी। पहले बहाली नियोजन इकाई के माध्यम से होती थी। अब जो नीतीश कुमार ने कहा है कि जो केंद्रीय सेंट्रलाइज तरीके से जो शिक्षकों की नियुक्ति होगी, पहले नियोजन इकाई करती थी। विद्यालय शिक्षक चयन आयोग के माध्यम से नई बहाली होगी। इससे बहाली प्रक्रिया में पारदर्शिता आने की संभावना है। विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए जिस प्रकार विश्वविद्यालय सेवा आयोग गठन कर रहा है, उसी प्रकार विद्यालय शिक्षक चयन आयोग के गठन की बात भी हो, हो रही है। तो ये है न्यूज। यदि आप बिहार से हैं तो उन्नीस हज़ार टीचरों टीचरों की नियुक्ति जल्दी होने वाली है, जिसमें दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए नियुक्ति होगी। जल्दी ही नवंबर के महीने में सब कुछ नोटिफिकेशन जारी होकर उसका क्या-क्या आगे का फार्मा होगा आपके सामने सब कुछ आ जाएगा और आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये रही बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़, बहुत ही तो मैं आपको बताने के लिए मैं सोचा आपके लिए ज़रूरी होगी। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, वीडियो को शेयर कीजिए और यदि आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा और गवर्नमेंट जॉब के लिए इस साइट को फॉलो कीजिए, इसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।